चांदी की छड़ी एक आदमी सागर के किनारे टहल रहा था एक एक उसकी नजर चांदी की एक छड़ी पर पड़ी जो बहती बहती किनारे आ लगी थी वै खुशुआ और जटपट छड़ी उठा ले अब वै छड़ी लेकर टहलने लगा दूब चड़ी तो उसका मन सागर में नहाने का हुआ उसने सोचा अगर चड़ी को किनारे रख कर नहाऊंगा तो कोई ले जाएगा इसलिए वै चड़ी हाथ में ही पकड़ कर नहाने लगा तभी एक उँची लहराई और तेजी से चड़ी को बहा कर ले गई वै अपसोस करने लगा और दुखी होकर तड़ पर आ बैठा उधर से एक संत आ रहे थे उसे उदाश देख पूछा इतने दुखी क्यों हो उसने बताया स्वामी जी नहाते वे मेरी चांदी की चड़ी सागर में बहा गई संति ने हरानी जताई छड़ी लेकर नहा रहे थे वे बोला क्या करता किनारे रखकर नहाता तो कोई ले जा सकता था लेकिन चांदी की छड़ी लेकर नहाने क्यों आये थे स्वामी जी ने पूछा लेकर नहीं आया था वै तो यहीं पड़ी मिली थी उसने बताया सुनकर स्वामी जी हसने लगे और बोले जब वै तुम्हारी थी है नहीं तो फिर दुख या उदासी कैसी मित्रो कभी कुछ खुशिया अनायास मिल जाती है और कभी कुछ श्रम करने और कस्ट उठाने से मिलती है जो खुशिया अनायास मिलती है परमात्मा की ओर से मिलती है उन्हें सरहाने का हमारे पास समय नहीं होता इंसान व्यस्त है तमाम ऐसे सुखों की गिंती करने में जो उसके पास नहीं है आलिशान बंगला, शांदर का, स्टेटस, पावर वगेरा और भूल जाता है कि वह एक दिन सब कुछ यूँ ही छोड़ कर उसे अगले सफर में निकल जाना है धन्यवाद झाल झाल जाओद